नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं सैमसंग का 45 वाट का अडप्टर। अगर आपके पास भी सैमसंग का S nine F E plus ऐसा टैबलेट है और आपके पास सैमसंग अल्ट्रा 23 या 24 अल्ट्रा है, तब भी आपके लिए यह चार्जर बहुत ही उपयोगी होने वाला है। क्योंकि जैसे कि आप जानते ही हैं कि अगर आप मान लीजिए कोई टैबलेट लेते हैं सैमसंग की या कोई मोबाइल लेते हैं, इतना इतना महंगा मोबाइल भी लेते हैं, तो भी आपके जो कंपनी साथ में चार्जर नहीं देती है। अब हम चार्जर लेने के लिए या तो ऑनलाइन वेबसाइट पर जाते हैं, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट या सैमसंग के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाते हैं, तो पीछे काफ़ी दिनों से इसका जो चार्जर था वो अनअवेलेबल था, हालांकि अब वेबसाइट पर उपलब्ध हो गया है। तो आज की वीडियो में मैं बात करूंगा कि क्या आपको यह ओरिजिनल चार्जर लेना चाहिए या जैसे कि मैंने पहले फ्लिपकार्ट से मंगवाया था यह वाला, क्या आपको इस तरीके का लेना चाहिए। तो कौन सा चार्जर आपको लेना चाहिए, कौन सा सही रहेगा, क्या इसका फ़ायदा है, क्या नुकसान है, सारी बातें आज की वीडियो में होने वाली है। तो आइए दोस्तों, बिना आपका समय ख़राब के वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि शुरुआत में जब मैंने मोबाइल लिया था तो उस समय पर जो सैमसंग की ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर यह चार्जर उपलब्ध नहीं था, जो 45 वाट का ओरिजिनल चार्जर है। तो मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया। यहाँ पर मैं आपको दिखा भी देता हूँ साइड में, यह जो है फ्लिपकार्ट की वेबसाइट है। अगर हो सकता है आपने भी ऐसा ऑर्डर करने का सोच रहे हो तो बिल्कुल मत करना, क्योंकि मैं लेके पछता रहा हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं दिखा रखा है कंपनी ने कि ओरिजिनल है, सुपर फास्ट चार्जिंग है, लिखा भी आता है कि सुपर फास्ट चार्जिंग है, लेकिन दिक्कत क्या आती है कि कभी-कभी यह चार्ज करता है, कभी नहीं करता है। और इससे सबसे बड़ा जो मुझको नुकसान दिखाई दिया वो ये दिखाई दिया कि जब मैं इससे चार्ज करता हूँ तो मेरी बैटरी उतना अच्छा बैकअप नहीं दे पाती है। ये मैं आपको पर्सनल एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूँ, तो हो सकता है कहीं ना कहीं मेरी बैटरी पर भी इसका इफेक्ट पड़ता हो, क्योंकि जब मैं इससे चार्ज करता हूँ तो जो बैटरी नॉर्मली चलनी चाहिए उतनी नहीं चलती है, यानी कि लगभग 10 या 12 घंटे मुश्किल से बैटरी चल पाती है। लेकिन जब मैंने यह ओरिजिनल जो मंगवाया है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से, अब इससे जब मैंने चार्ज किया तो बैटरी में जो है मुझको काफ़ी अच्छा, यानी 24 घंटे से भी ज़्यादा मेरी बैटरी चली है। और चार्जिंग की अगर बात करूँ, मैं आपको अभी लाइव दिखा दूंगा प्रूफ, बहुत ही अच्छे से चार्ज कर रहा है और बैटरी भी बड़े आराम से बहुत जल्दी चार्ज हो जा रही है। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ इसका लाइव डेमो। अभी मैंने जो है ये लगा रखा है अपना, यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो टैबलेट है इसमें मैं चार्ज कर रहा हूँ और मैंने यह है अभी मुश्किल से 15 मिनट हुई हैं और मैंने यह लगाया था 25% पर और अब ये 48% हो चुका है और मुश्किल से 10-15 मिनट अभी हुई हैं। ठीक है, चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ अपना मोबाइल चार्ज करके इससे। तो यहाँ पर जिसकी भी बैटरी परसेंटेज है दोस्तों, आप अगर देख पा रहे हो कैमरे में तो 44% है। अब मैं इसमें लगाता हूँ अपना ये चार्जर। तो जैसे मैं चार्जर लगाऊंगा तो लिखा भी आएगा कि सुपर फास्ट चार्जिंग 2.0, यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा आ गया ना। और कुछ ही समय में अभी 44 है, यह मुश्किल से।
पर मिनट ये एक परसेंट बढ़ती है, यानी अभी मैं आप देखो पैंतालीस हो गई है, अभी मैं रखने वाला था और यह हो गई है फोर्टी फाइव परसेंट, ठीक है। इस तरीके से बहुत सुपर फास्ट ये चार्ज करता है इसको। और अभी मैं जब तक वीडियो बनाऊंगा ना, हो सकता है ये पचपन साठ परसेंट तक भी हो जाए। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, तब तक वीडियो की बात करते हैं। तो ये तो हो गई कि भाई आप जैसे सैमसंग 23 अल्ट्रा आपके पास है वो चार्ज कर सकते हैं, सैमसंग S24 ultra है उसको चार्ज कर सकते हैं, या आपके पास टैबलेट है तो उसको चार्ज कर सकते हैं। लेकिन हाँ, एक डिफरेंस दिखाई दिया है कि जो मेरा 23 अल्ट्रा है ये बहुत जल्दी चार्ज होता है, लेकिन जो S nine F E plus F E मेरी टैबलेट है ये थोड़ा सा लेट चार्ज होती है। होती फास्ट फास्ट है लेकिन मोबाइल के मुकाबले थोड़ा सा कम चार्ज होती है। तो जैसे कि मान लीजिए एक मिनट में इसकी परसेंटेज बढ़ती है एक या दो परसेंट, तो इसकी बढ़ती है लगभग दो मिनट में एक परसेंट। कुल मिलाकर एक घंटे के अंदर अंदर तो मेरा S twenty three ultra full charge हो जाता है, लेकिन जो मेरा टैबलेट है उसको चार्ज होने में लगभग एक से सवा घंटा के आसपास लग जाता है फुल चार्ज होने में। अगर बैटरी आपकी चालीस परसेंट के आसपास है तो फिर ये मुश्किल से आधे घंटे में फुल चार्ज हो जाता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको लेना कैसे चाहिए, कहाँ से लेना चाहिए। यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा था अभी, जैसे अमेजॉन की वेबसाइट से मैंने पहले परचेज़ किया था, तो बिल्कुल भूल कर मत करना। अगर कंपनी दावा करती है ना कि भाई हम आपको ओरिजिनल देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आप मत लेना। हालांकि रिफंड हो जाता है, रिप्लेस भी हो जाता है। मैंने पहले रिप्लेस किया था लेकिन उसके बाद भी ये काम नहीं करा, ठीक है। तो मैंने ये आपको बंद कर देता हूँ, इसको कोई मतलब नहीं आपको लेने का। अब आपको दिखाता हूँ सैमसंग की ऑफिशियल वेबसाइट पर। यहाँ पर आप आते हो, सैमसंग की ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। तो इसमें आपको यहाँ से ऑर्डर कर देना है। ये है पैंतालीस watt type C travel adapter with cable. सबसे बढ़िया बात यही, केबल आपको साथ मिलती है। और केबल की अगर आपको बात करके दिखाऊं तो ये बहुत लंबी है, लगभग डेढ़ मीटर लंबी आपको केबल मिलती है, ठीक है। और देखिए अड़तालीस परसेंट सॉरी उनचास परसेंट हो चुका है, अभी मुश्किल से दो मिनट भी नहीं हुई है और उनचास परसेंट हो चुकी है, यानी बहुत फास्ट इसकी चार्जिंग है, ठीक है। तो मैं आपको बता रहा था पैंतालीस वाट हो गया। दूसरा, इसमें आप कलर आपको केवल ब्लैक ही मिलेगा। नीचे यहाँ पर आप ना जो आपका डिलीवरी कोड है वहाँ पर जहाँ आप रहते हैं वहाँ का पिन कोड आप डालेंगे तो आपको बता भी देगा कि कब तक आपका डिलीवर होगा। जैसे कि मेरा आज के समय बाईस तारीख है तो यहाँ पर दिखा रहा है डिलीवरी बाई ट्यूसडे छब्बीस नवंबर, यानी कि लगभग चार दिन में आपको डिलीवर्ड हो जाएगा। पैसों की बात करें यहाँ पर तो आप देख सकते हैं एक सौ सत्तर रुपये के आसपास ई एम आई पर भी आपको ये मिल सकता है। दूसरा नीचे अगर बात करें इसका फुल एंड फाइनल पेमेंट तो वो आपको पड़ेगा चौंतीस सौ निन्यानवे रुपये का यह चार्जर आपको मिल जाएगा। आप अगर मार्केट से लेना चाहें तो मैं आपको बता दूं, आपको मार्केट से भी यह सर्विस सेंटर से ही लेना चाहिए। बहुत से आपके मन में सवाल होगा कि भाई हम जो है केबल ऑनलाइन ले सकते हैं क्या, मार्केट से नहीं ले सकते क्या? तो मार्केट से ले सकते हो। जो इसका एम आर पी है इस पर डला हुआ है सैंतीस सौ निन्यानवे रुपये, लेकिन मार्केट से यह आपको बत्तीस सौ रुपये तक भी मिल सकता है। क्योंकि मैंने अपने लोकल जो मेरा सर्विस सेंटर है वहाँ पर पता किया था तो उन्होंने बताया था कि सर ये बत्तीस सौ रुपये का मिल जाएगा हमारे यहाँ से।
ऑनलाइन जो दिखा रहा है अभी तीन हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का ये आपको दिखा रहा है, तो आप ट्राई कर लो। अगर आपके मार्केट में आपके आसपास कहीं सर्विस सेंटर है तो वहाँ पर अगर ये अवेलेबल है तो आपको बत्तीस सौ के आसपास मिल जाएगा, वरना ऑनलाइन आप इसको चौंतीस सौ निन्यानवे यानी लगभग साढ़े तीन हज़ार में आप इसको ऑर्डर कर सकते हो। यहाँ से चार्जिंग केबल मैंने आपको बता दी, बहुत बढ़िया इसकी चार्जिंग है, केबल काफ़ी लंबी है, लगभग डेढ़ मीटर के आसपास है, तो आपको कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। दूसरा मैं इसमें आपको दिखा दूँ कौन कौन से मॉडल के साथ ये कंपेटेबल है। Super fast charging Galaxy S ten five G, Galaxy Note ten, Galaxy Z Fold two, Galaxy Z Flip three and later, Galaxy A ninety five G, यानी काफ़ी सारे मॉडल यहाँ पर आप देख सकते हो। सुपर फास्ट चार्जिंग 2.0 जो है वो Galaxy Note ten plus, Galaxy S twenty ultra, Galaxy S twenty plus, Galaxy S twenty two ultra, S twenty three plus ultra, इन सब के साथ जो है ये कंपेटेबल है, आराम से आप इसको कर सकते हो। जनरल फीचर इसके आप बता दूं मैं आपको, यहाँ पर लिखा है super fast charging 2.0, maximum 45 watt, PD 3.0, PDO oblique PPS, इस तरीके से यहाँ पर आप पढ़ भी सकते हैं। सब चीज़ें आपको यहाँ पर लिखी मिल जाएगी। फिजिकल स्पेसिफिकेशन अगर आपको बताएं तो केबल की लेंथ देखो, मैं अंदाज से बता रहा था डेढ़ मीटर, लेकिन ये है 1.8 मीटर, यानी लगभग 2 मीटर, ठीक है। मैंने अंदाज से बताया था कि भाई चलो डेढ़ मीटर ही होगी। वजन अगर आपसे बताया तो 135 ग्राम के आसपास इसका होगा, ठीक है। पावर आप इसमें देख सकते हो 100 से 240 वोल्ट, यानी सारी चीज़ें आपको लिखी हुई यहाँ पर मिल जाएंगी। दूसरा आपको बता दें कि आप बहुत से लोगों के माइंड में होगा कि भाई कहाँ का मेड इन है, तो मेड इन वियतनाम यहाँ पर कंपनी बता रही है। तो कुल मिलाकर अगर आपको अपना मोबाइल सेफ रखना है, उसकी बैटरी सेफ रखनी है कि कोई आने वाले समय में आपके मोबाइल में, आपके टैबलेट में कोई दिक्कत ना आए, क्योंकि देखिए दोस्तों ये चीज़ें काफ़ी महंगी होती हैं, कॉस्टली होती हैं, लगभग एक सवा लाख के आसपास आप खर्च करते हो अपने मोबाइल में, तो तीन साढ़े तीन हज़ार रुपये खर्च भी आपको कर देने चाहिए ओरिजिनल चार्जर लेने के लिए। तो मेरी तो सलाह आपको यही है कि अगर आपने इतना पैसा लगाया अपने मोबाइल में तो फिर आपको एक ओरिजिनल चार्जर ही लेना चाहिए अपने मोबाइल की बैटरी की लाइफ के लिए। तो दोस्तों इस चार्जर को अगर आप लेना चाहते हैं ऑफिशियल वेबसाइट से तो उसका लिंक मैं आपको दे देता हूं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। बाकी अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम फिर मिलते हैं किसी और बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।